लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले आज के समय में हर मनुश्य धनवान बनना चाहता है जोतिश शास्तर के अनुवासार आपने भी सुना होगा कि हमारी किस्मत हमारे हाथों की लकीरों में लिखी हुई होती हैं जिसकी वज़े से जोतिश हमारी हाथ की रेखाओं को देखकर हमारी किस्मत के बारे में बताते हैं ये बात तो सभी जानते हैं कि इन सभी रेखाओं में से कुछ अच्छी होती हैं तो कुछ इंसान के जीवन के लिए काफी हानेकारक होती हैं इन रेखाओं से ही हम अपनी भविश्य के अच्छे बुरे संकेतों के बारे में जान सकते हैं इन रेखाओं को भाग्य रेखा, फ्रदरेखा, जीवन रेखा, विवाह रेखा नाम से जाना जाता है। इन रेखाओं के साथ साथ कई प्रकार के हाथों पर चिन भी बने होते हैं। ऐसे में हमारी आज की जानकारी के अनुसार बड़े बड़े जो तिशाचारे भी मानते है कि अगर किसी इनसान की हतेली में अनामिका उंगली के ठीक उपर सूर्य परवच्थित होता है। यहां तक आने वाली रेखा सूर्य रेखा कहलाती है जिनकी हतेली में इस रेखा के उपर स्टार यानी सितारे का चिनह होता है वे धन्वान होने के साथ ही समानत और मशूर होते हैं। इसके अलावा माना जाता है कि अगर मध्यमाउंगली के उपर शनी का स्थान होता है, इस स्थान तक पहुचने वाली रेखा भाग्ये रेखा कहलाती है, जिनकी हतेली में भाग्ये रेखा पर तिशूल का निशान बना होता है वे बड़े ही भाग्येशाली होते हैं, किसमत इ इने लख़पती करोड़पती बनने में पूरी मदद करती है.